जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में हम chandrayan3 और Aditya L1 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि chandrayan3 और Aditya L1 कैसे अलग हैं और दोनों में क्या समानताएं हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देख के जाइएगा, किसी भी एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आना तय है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। आपका पहला सवाल है, chandrayan3 कहाँ से लॉन्च किया गया? साथियों, chandrayan3 कहाँ से लॉन्च किया गया? इसका राइट आंसर है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Aditya L1 कहाँ से लॉन्च किया गया? जैसे चंद्रयान लॉन्च किया गया तैसे Aditya L1 भी लॉन्च किया गया। साथियों, ये भी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र हरिकोटा से लॉन्च किया गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मिशन chandrayan3 कब लॉन्च किया गया? साथियों, मिशन chandrayan3 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, Aditya L1 कब लॉन्च किया गया? Aditya L1 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया था। टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि परीक्षा में यहाँ से प्रश्न देखने को मिल सकता है, तो आप इनको इग्नोर नहीं कीजिए साथियों और पढ़ते चलिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayan3 चंद्रमा के किस हिस्से पर उतरेगा? तो chandrayan3 चंद्रमा के किस हिस्से पर उतरा? दक्षिणी ध्रुव के हिस्से पर उतरा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। हमारा अगला सवाल है, Aditya L1mission को सूर्य पृथ्वी प्रणाली के पास किस ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा? साथियों, जिस ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा वो हेलो ऑर्बिट। तो Aditya L1mission को सूर्य पृथ्वी प्रणाली के हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा। साथियों, इसका right answer option number A सही है। इसमें ये आप देख सकते हैं चित्र में जैसा कि दर्शाया गया है, एक तरफ L1, दूसरी तरफ L2, L3 और L4 and L5, यहाँ तक कि चित्र में L5 तक के भी निशान को दर्शाया गया है। तो ये Aditya L1, जो L1 का मिशन है साथियों, सूर्य प्रणाली से ये हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा। जी हाँ, हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा। इसका right answer option number A. चलिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसे स्टार मार्क कर लीजिए। चलिए अगला सवाल है हमारा, मिशन chandrayan3 का उद्देश्य क्या है? साथियों, मिशन chandrayan3 का उद्देश्य चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग का प्रदर्शन करना, रोवर को चंद्रमा की सतह पर चलते हुए दिखाना, लैंडर और रोवर के माध्यम से चंद्रमा की सतह का वैज्ञानिक अध्ययन करना। तो ये तीनों उद्देश्य chandrayan3 के हैं। तो मिशन चंद्रयान के ये थ्री उद्देश्य is the very important question. Star mark लगा लीजिए साथियों, प्रश्न यहाँ से देखने को मिलेगा, आपको परीक्षा में पूछ लेगा कि इन निम्नलिखित में से इसका क्या उद्देश्य नहीं है, तो आप इन्हें याद रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, और आपका इसका राइट आंसर उपरोक्त डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य L1 का उद्देश्य क्या है? साथियों आदित्य L1 का उद्देश्य सौर गतिविधियों का अध्ययन करना। इसका उद्देश्य सौर गतिविधि, जो सौर में गतिविधि होती है उनका अध्ययन करना ही इसका मेन इंपॉर्टेंट उद्देश्य है। चलिए साथियों आपका अगला सवाल है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। chandrayan 3 को किस रॉकेट की मदद से लॉन्च किया गया? तो chandrayan 3 को जिस रॉकेट की मदद से लॉन्च किया गया उस रॉकेट का नाम है L V M three M four. चलिए next question, Aditya L1 mission किस रॉकेट का उपयोग किया गया? जो आदित्य L1 में मिशन रॉकेट का उपयोग किया गया था उस रॉकेट का नाम है साथियों P S L V C fifty seven. साथियों पी एस एल वी की फुल फॉर्म होती है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। आप इनकी फुल फॉर्म याद जरूर करना, जैसे जी एस एल वी होती है geosynchronous launch vehicle. Next question है, मिशन chandrayan 3 के लैंडर को और रोवर का क्या नाम रखा गया? तो जो लैंडर और रोवर है उसका नाम क्या रखा गया? साथियों लैंडर का नाम है विक्रम और जो रोवर का नाम है प्रज्ञान। तो रोवर और लैंडर ये दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इनका विक्रम और प्रज्ञान नाम रखा गया। इन्हें आप याद कर लीजिए और नोट डाउन कर लीजिए, स्टार मार्क लगा लीजिए साथियों क्योंकि इम्पोर्टेंट सवाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला सवाल है, आदित्य L1 में L1 क्या है? साथियों जैसा कि चित्र में दर्शाया गया कि L one, L two, L three, L four और एल फाइव तक के चित्र अंकित हैं। तो आदित्य L1 में L1 क्या है? जैसा कि मैंने बताया है कि आपको कि L1 लॉन्ग रेंज बिंदु 1, जो L1 का उद्देश्य मेन इंपॉर्टेंट उद्देश्य है option number C long range बिंदु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम साथियों अपना।
chandrayan3 को दक्षिणी ध्रुव तक पहुंचाने में कितने दिन लगे थे? तो क्वेश्चन नंबर तेरह है, चालीस दिन लगे। तो दक्षिणी ध्रुव पहुंचने में चालीस दिन लगे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य L1 को L1 पॉइंट तक पहुंचाने में कितना समय लगेगा? तो आदित्य L1 को L1 पॉइंट तक पहुंचाने में चार मंथ लगेंगे। आदित्य L1 लगभग 125 दिनों बाद लैग्रांज पॉइंट पर पहुंच जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला सवाल है, chandrayan3 चंद्रमा की सतह पर कब सफलतापूर्वक लैंड हुआ? तो chandrayan3 चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक 23 अगस्त को लॉन्च हो गया। इसरो ने प्रमुख, इसरो के प्रमुख ने कहा है तेईस अगस्त को शाम छः बज के चार मिनट पर chandrayan3 की सॉफ्ट लैंडिंग की योजना बनी थी, जो सफल भी हुई। क्वेश्चन नंबर सोलह है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। नेक्स्ट है, सौरमंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो सौरमंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है। सूर्य एक तारा है, याद करते चलना। क्वेश्चन नंबर अठारह, चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो चंद्रमा का जो प्रकाश होता है वो हमारी पृथ्वी तक पहुंचने में समय लगता है एक मिनट तीन सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, और साथियों इसी तरह का एक दूसरा क्वेश्चन है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? कई बार परीक्षा में आया भी क्वेश्चन और रिपीटेड भी है। तो सूर्य का प्रकाश पहुंचने में पृथ्वी तक आठ मिनट तीन सेकंड लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पृथ्वी से कितनी दूर है? साथियों चंद्रमा पृथ्वी से तीन हजार सॉरी तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर दूर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो सूर्य से पृथ्वी की दूरी एक सौ पचास पॉइंट बानवे मिलियन किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, चंद्रमा कितने दिनों में पृथ्वी का एक चक्कर पूरा कर लेती है? तो सत्ताईस दिन छः घंटे में एक चक्कर पूरा कर लेती है। यह पृथ्वी की परिक्रमा सत्ताईस दिन छः घंटे में पूरा करता है और अपने अक्ष के चारों ओर एक पूरा चक्कर भी सत्ताईस दिन और तीन मिनट में लगाता है, सत्ताईस पॉइंट तीन दिन में लगाता है। चलिए अगला सवाल है हमारा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number twenty nine, twenty three, पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करती है लगभग तीन सौ पैंसठ पॉइंट पच्चीस दिन में। नेक्स्ट है, चंद्रमा एक वर्ष में पृथ्वी के कितने चक्कर काट लेती है? तो तेरह चक्कर एक वर्ष में काट लेती है। चंद्रमा की सतह पर यानी चंद्रमा की तरफ कूच करने वाला भारत का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा था? तो चंद्रयान वन पहला अंतरिक्ष यान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी सिक्स है, सूर्य का निरीक्षण करने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष मिशन का नाम क्या था? तो सूर्य का निरीक्षण करने वाले पहले अंतरिक्ष भारतीय मिशन का नाम आदित्य L 1 mission था, जो अभी हाल ही में लॉन्च किया गया। दो सितंबर 2023 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, आदित्य L1 mission और chandrayan3 के लॉन्च के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? तो इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ। नेक्स्ट है, Aditya L1 mission और chandrayan3 के लॉन्चिंग के समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। नेक्स्ट है, Aditya L1 mission और chandrayan3 की लॉन्चिंग के समय देश के राष्ट्रपति कौन है? तो ये द्रौपदी मुर्मू है, जैसा कि चित्र में दर्शित है। नेक्स्ट है, Aditya L1 mission कितने वैज्ञानिक पायलट उपकरण लेकर गया? तो सात वैज्ञानिकों या सात पायलट को लेके गया है। तेईस अगस्त के भारत देश के ऐतिहासिक दिन को किस रूप में मनाने की घोषणा कर दी गई है? तो प्रधान जी ने, प्रधानमंत्री जी ने जो घोषणा की है कि हमारा ये नेशनल स्पेस डे मनाया जाएगा। तेईस अगस्त को अब भारत भर में नेशनल स्पेस डे के रूप में घोषित किया गया। पृथ्वी की कक्षा से बाहर जाने वाले ISRO mission जो भी हाल में लॉन्च किए गए, जैसे लॉन्चिंग डेट और मिशन, बाईस अक्टूबर 2008 को चंद्रयान फर्स्ट लॉन्च किया गया। पाँच नवंबर 2013 को मार्स ऑर्बिटर मिशन लॉन्च किया गया। बाईस जुलाई 2019 को चंद्रयान टू लॉन्च किया गया। चौदह जुलाई 2023 को chandrayan3 लॉन्च किया गया और साथियों दो सितंबर 2023 को Aditya L1 लॉन्च किया गया। तो साथियों ये रही आपकी आज की क्लास। और नेक्स्ट क्वेश्चन है जो मैंने आपको होमवर्क में पूछा है, तो इस क्वेश्चन का जवाब साथियों आप सभी लोग कमेंट में दीजिए। और पहली बात मैं आपको बता देता हूँ कि ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में श्री हरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में लॉन्च मिशन के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाले किस साइंटिस्ट का चेन्नई में निधन हो गया? जी हाँ, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। I hope video आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि करंट अफेयर्स की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से प्रश्न पूछने की प्रबल संभावना है। तो चलिए साथियों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूपी पुलिस एग्जाम, यूपीएसआई और एसएससी जीडी, दिल्ली पुलिस आई कई एग्जाम आने वाले हैं, तो आप मेहनत से पढ़िए साथियों। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।